तो केसे हो मामू जपरी रोग आशा करता हूँ साले पकड़ो अब मस्त ही हो गए तो चलो वीडियो देखते हैं तो कहानी की सुरुवाद होती हो और हो मैं अक मामू कैदी को देखते हैं जो रशिया वालों की जासूसी कर रहा था और वो रंगे हाथ पकड़ा गया था उसकी बीवी ने ये बत साब कबूल की थी कि मेरा पतियक जासूस है इसलिए खूंखा रशिया देश के कुछ पुलिस ओफीसरों ने हमारे इस मामू को गिरपतार कर लिया था और एक एसी जेल में डाल दिया था जहां से भागना इनपोर्सिबल था दोस्तों क्योंकि जेल तो जेल मलब कि उसके आसपास का इलागा भी 500 किलोमीटर तक बरफीला था और आये देन वहाँ पर तूफान आते रहते थे इसलिए वहाँ से अगर कोई भाग भी निकलता तो वो उस जंगल को पार नहीं कर सकता था और बीच रास्ते में ही उसकी मही कमही मोत हो जाती ये जेल भी दोस्त ऐसा खूंखार मामू लोगों के लिए बनाई गई थी इसलिए वहाँ पर टेर सारी कड़ी सिक्योरिटी और वहाँ पर तेनात कुते मोजूद थे जो कोई भी एक अलचल पर वही कमही उस सक्स को म डालते हैं जो वहाँ बराना का नी करता लेकिन जेल में हमर इस मामू के एक बंदा मिल जाता है जो 11 मेने और 29 दिन से इस जेल में केट था और हमर मामू के साथ उसकी दोस्ती बहुती गेहरी हो जाती है अब वह दोनों प्लान करते हैं कि हमें किसी भी तरह से इस जेल से नि लोगों को शिड़ा जयता है कि हम इस जेल से भागना है अभी दोस्तों उस जेल में आए दिन लैट जाती रहती और इन सभी लोगों का लग भी जोर कर रहा था क्योंकि एक दिन लैट चली जाती है और ये सारे लोग उस जेल से बहुत ही बुरी तरस और तूफान की स्पीड में वहाँ से भाग निकलते हैं पुलिस वाले इन सारे लोगों का पीछा करते हैं फिर बाद में वो सोचते हैं कि वो साले मामू लोग इस जंगल से बहुत ही दूर नहीं जा पाएंग और इस जंगल में ही उन सारे लोगों की बिना खाए पिये बगर मोत हो जाएगी इसलि रहा था इसलिए उन सभी लोगों के दिमाग में थी एक जील अगर वो जील तक पहुंच जाते तो जील के सारे वो मंगोलिया देश तक पहुंच जाते यानि कि रशिया देश से आजाद और फिर वहाँ पर जाकर अपनी फूलो नेस वाली जिनकी बिताते ये सारे लोग दोस कि सुबह उठते ही वो पुरा का पुरा आकर चुगा था और उसकी वोई के मोध हो गई थी इसलिए ये सारे लोग उसे अच्छी तरह से दफन करते हैं फिर वापिस आगे बढ़ते हैं अब इन सारे लोगों के पास कुछ खाने पीने के लिए नहीं था इसलिए रास्ते मे जो भी किड़े मकोड़े आते हैं वो खाते रहते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं अब तक सो दिन हो चुगे हैं लेकिन अभी ये सारे लोग जील तक नहीं पहुँचे वो एक गुफा में थे और वो देखते हैं कि कुछ भेड़ी एक अपना सिकार खा रहे हैं लेकिन ये सारे लोग भी जानवर बन चुके थे क्योंकि खाने पिने के लिए कुछ सही सा मिल नहीं रहा था इसलिए वो भेडियों को फगा देते हैं और उन साले भेडियों का सिगार ये सारे छपरी लोग खा लेते हैं ये सारे लोग दोस्तों चलते रहते हैं चलते रहते बिना थके बिना रुके और 180 दिन के बाद वो उस जिल तक पहुँच जाते हैं जिस जिल के रास्टे से वो मंगोलिया तक पहुँच सकते थे मंगोलिया तक पहुचने के बीज रास्टे में से कई छोटे मोटे गावा आते लेकिन ये हमारे सारे मामू लोग किसी भी गाउं में नहीं जा सकते थे क्योंकि इन सारे लोगों उपर भार इनाम रखा हुआ था और अगर कोई गाउं वाला सरकार को ये खबर दे देता कि ये सारे मामू छपरी लोग हमार यहां पर है तो इन सारे लोगों की वाट लग जाती इसलिए ये सारे लोग छुपते छुपाए और गने जंगल के बीचो बीच से ही आगे बढ़ रहा थे अभी दोस्तों 200 दिन बीच चुके थे और अभी ये सारे लोग रशिया की बोडर तक पहुंच चुके थे और वहां से मंगोलिया का पूरा का पूरा देश भी अभी रशिया के अंडर में था इसलिए ये सारे लोग ज्याँ पर भी सेप नहीं थे अभी ये सारे जाटू लोग ये भेसला करते हैं कि चाइना और रशिया के अच्छे सबंध है इसलिए हम चाइना में भी नहीं जा सकते गर हम वहां पर यह सारे लोग वहाँ से भी निकल जाते हैं और पहुंच जाते हैं चायना की बोडर पर, यहाँ पर कुछ लपंडरि सेनिक थे, जो इन सारे लोगों के पास आकर कुछ पूस्थास करते हैं, लेकिन ये सारे लोगों ऐसा के कर बाद टाल देते हैं, कि हम सब यातरी है, हम गुमने आये थे और बिषड चुके है, अब आपस जा रहे हैं, इसलिए यहाँ पर मतलब कि टेल रहे हैं, अभी दोस्तों में बात ये थी, कि चाइना और इंडिया के भीच मा था बहुत बड़ा रेगिस्तान, और उस बड़े रेगिस्तान को इन सारे लोग अपनी प्यास बुजाते हैं, इन सारे मामू लोगों की टीम में एक लड़की भी थी, चिकनी चमेली आइटेमेक, अभी दोस्तों रेगिस्तान की धूपकी और घर्मी की बज़ा से, और बिना खाये पिने के बगेर, ये लड़की विचारी वहाँ पर, शेड लिम मर चुकी थी, सही से दफन करते और वापिस निकल जाते अपने सफर पर, जो की था इंडिया नेपाल तक पूँचना, अभी दोस्तों 400 दिन बीच चुके थे, और ये सारे लोग अपनी मंजिल की और आगे बढ़ रहे थे, 400 दिन मतलब की एक साल से भी ज्यादा कबब, और ए से अपने घर पर जाना, इसलिए ये सारे लोग आगे बढ़ रहे थे, अभी दोस्तों पुरे के पुरे 435 दिन हो चुके थे, उस जेल से भागने के बाद, लेकिन अभी ये सारे लोग अपनी मंजिल तक नहीं पहुँचे थे, लेकिन एक दो दिन चलते हैं और वो देखते कि हिमालाई आ चुका है, और हिमालाई को वो साइड से पार करते हैं, जरा देखिये एक बार और ये 4-5 बचे-कुचे हुए लोग पहुँच जाते हैं नेपाल में, जहाँ पर वो अपनी आप बीती बताते हैं, कि हम अपने अपने देश के जासू से, और वो उन साले रसिया वालों ने हमाँ पकड़ लिया है, और दोस्तों नेपाली लोगों को इन सारे लोगों पर रहम आ जाता है, और वो इन सारे लोगों को अपने घर पर ले चलता है, माँ पर वो इन सारे लोगों को खेता है, किसा लोग पेसे ना होता चलेगा, पेसे में देता हूँ, लेकिन यहां से बस या ट्रेन या रिक्सा जो भी मिले, उसमें यहां से अपने अपने घर चले ज जो कि वो मेंने पहुचा दिया है यहां पर मूवी के एंडिंग हो जाती है